नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Manoj Kumar और आज हम लोग बात करने वाले हैं EDATE और EOMONTH Function के बारे में, ठीक है। तो मैं एक ही वीडियो में ये दोनों Function कवर करने वाला हूं, ठीक है। और ये डेट एंड टाइम का जो Function है इसका पूरे डिटेल में देखेंगे, EDATE और EOMONTH मतलब एंड ऑफ मंथ Function का, ठीक है। तो अगर मैं इसका लोकेशन की बात करूं तो आपको बता दूं कि अगर आप फार्मूला सेक्शन में जाओगे यहाँ से और यहाँ पे है डेट एंड टाइम, ठीक है। अगर डेट एंड टाइम में आप जाओगे तो यहाँ देख रहे हैं EDATE, ठीक है, यहाँ पे आ रहा है EDATE और उसके नीचे है EOMONTH, ठीक है। तो दोनों Function किस तरह से काम करता है और दोनों में क्या DIFFERENCE है ये भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो चलते हैं सीट की ओर और, और देखते हैं कैसे इसको अप्लाई करते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ पे EDATE बताता हूँ, फिर एंड ऑफ मंथ बताता हूँ। एंड ऑफ मंथ क्या है, मैं यहाँ पे दोनों को पहले डिलीट कर रहा हूँ और आपके सामने इस फार्मूला को यूज करके बता रहा हूँ, ठीक है। तो अभी देखिए कि जैसे कुछ स्टार्ट डेट है, ठीक है, कोई डेट यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, और उसमें है कुछ मंथ को ऐड करना है, ठीक है। तो उसमें कुछ मंथ को ऐड करना, अगर आप EDATE Function यूज करते हैं, ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे EDATE Function यूज कर रहा हूँ, जैसे कि यहाँ पे लिखूंगा EDATE, ठीक है। अगर यहाँ पे देखिए EDATE आ गया है और यहाँ पे इसका आर्ग्यूमेंट में देख रहे हैं, आर्ग्यूमेंट में क्या बोल रहा है, स्टार्ट डेट। पहले पूछ रहा है स्टार्ट डेट कौन सा है, ठीक है। तो मान के चलिए फर्स्ट अक्टूबर 2020 मैं ले रहा हूँ स्टार्ट डेट, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है मंथ, आप किसमें कितना मंथ ऐड करना चाहते हैं। मान लीजिए मैं ए मंथ ऐड कर रहा हूँ और इक्वल टू प्रेस कर रहा हूँ, तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, ये फर्स्ट अक्टूबर 20 में जो है 12 मंथ ऐड होके यहाँ पे जो है आ गया है। सबसे पहली बात तो यहाँ पे मैं देखिए यहाँ पे जो डेट था फर्स्ट अक्टूबर था, यहाँ पे फर्स्ट अक्टूबर 2021 ही आया है, ठीक है। इसमें क्या हो गया, 12 मंथ ऐड होके जो भी डेट है वो आपको यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे देखिए 15 अक्टूबर 20 में 6 मंथ को ऐड करूंगा तो क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखूंगा इक्वल टू EDATE, ठीक है, EDATE, EDATE लिखा। उसके बाद स्टार्ट डेट मांग रहा है, तो स्टार्ट डेट मैं ये ले रहा हूँ और कोमा प्रेस कर रहा हूँ और मंथ मांग रहा है, कौन सा मंथ, मैं ये मंथ ले रहा हूँ, ठीक है, मंथ ले लिया। यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है कि छोटा सा ये है ना, तो मैं इसको बड़ा कर दे रहा हूँ तो आपको इजी होगा। ये Function को थोड़ा सा मैं डेट कॉलम बड़ा कर रहा हूँ तो आपको सिलेक्शन करने में इजी होगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, क्या लिख रहा हूँ, इक्वल टू EDATE, ठीक है, EDATE फार्मूला यूज करूंगा और स्टार्ट डेट में मैं ये लिया हूँ और इसमें कोमा डालूंगा और यहाँ पे इसको मंथ में ऐड किया। तभी देखिए क्या हो गया, 6 मंथ ऐड हो गया। यहाँ पे 15 अक्टूबर था, यहाँ भी 15 अक्टूबर है, डेट में कोई चेंज नहीं आ रहा है। यहाँ पे फर्स्ट अक्टूबर था, फर्स्ट अक्टूबर में 12 मंथ ऐड करके जो भी हुआ वो यहाँ पे लिख दिया। और यहाँ पे 15 अक्टूबर 20 में था, उसमें 6 मंथ ऐड हो गया। यहाँ पे 15 अक्टूबर है, यहाँ पे भी आपको 15 अक्टूबर ही है। यहाँ पे प्लस था, कोई भी चिन्ह नहीं तो ये ऐड कर दिया। यहाँ पे जैसे माइनस है तो माइनस है तो क्या करेगा ये, जैसे कि ये माइनस है तो नाइन मंथ जो है यहाँ पे नीचे हो जाएगा, पीछे हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इक्वल टू लिख रहा हूँ और यहाँ पे डेट पूरा कर रहा हूँ, EDATE, ठीक है। अभी स्टार्ट डेट मांग रहा है, मान के चलिए ये स्टार्ट डेट है, कोमा डाल रहा हूँ और मंथ मांग रहा है, मैं ये मंथ ले लिया, इक्वल टू किया। देखिए यहाँ पे क्या हो गया, माइनस नाइन है, मतलब कि नाइन नंबर से जो है माइनस होके नाइन फरवरी आ गया है, ठीक है, नाइन मंथ पीछे चला गया है। तो ए डे EDATE में माइनस भी काम कर रहा है, यहाँ पे माइनस टू है तो आप देखिए ना नंबर मंथ थर्ड नंबर है, उसमें से दो मंथ को घटा देंगे, तो इक्वल टू लिख रहा हूँ EDATE, ठीक है, EDATE लिखा, स्टार्ट डेट लिया, उसके बाद कोमा लिया और ये लिया, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पे माइनस टू है तो सितंबर अक्टूबर नवंबर दो मंथ पीछे चला गया और डेट देखिए थर्ड नंबर यहाँ पे भी है, थर्ड नंबर यहाँ पे, सितंबर यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो डेट में कुछ भी चेंजेज नहीं आ रहा है, ओनली जो है आपका मंथ जो है चेंज हो रहा है। और यहीं पे अगर बात करेंगे EOMONTH मतलब एंड ऑफ मंथ, अगर ये फार्मूला ऐड करेंगे तो आपको जो है मंथ तो आपको ऐड होगा, लेकिन डे जो है, ये जो डे है वो जो है आपको एंड ऑफ मंथ, EO मतलब हो गया एंड ऑफ मंथ, आपका जो वो मंथ का जो एंड डेट है वो सिलेक्शन करके यहाँ पे देगा। अगर यहाँ पे आप फार्मूला लगा रहे हैं EOMONTH, ठीक है, अगर EOMONTH आप लगा रहे हैं और स्टार्ट डेट चूज कर रहे हैं, यहाँ पे स्टार्ट डेट कर रहा हूँ, कोमा कर रहा हूँ और यहाँ पे मंथ ट्वेल्व मंथ ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर आ गया, यहाँ पे कितना है फर्स्ट अक्टूबर, यहाँ पे कितना आया थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, मतलब क्या हो गया, ये जो अक्टूबर मंथ है, ठीक है, अक्टूबर मंथ का एंड कब है डेट है, एंड डेट कब होता है, अक्टूबर मंथ का लास्ट डे कौन सा, वो थर्टी फर्स्ट हो गया। तो ये जो फर्स्ट आया तो वो थर्टी फर्स्ट आ गया यहाँ पे, क्यों आ गया, क्योंकि अक्टूबर मंथ का जो एंड डेट, ये कभी भी मंथ को ऐड करेगा लेकिन जो उस डेट जो है वो मंथ का एंड का देगा। यहीं पे अगर यहाँ पे फिफ्टीन, फिफ्टीन अक्टूबर में सिक्स मंथ ऐड करते हैं तो यहाँ पे देखिए क्या होगा, इक्वल टू EOMONTH, ठीक है। अगर EOMONTH अप्लाई किया, यहाँ पे स्टार्ट डेट मांग रहा है, मान के चलिए स्टार्ट डेट कर दिया, उसके बाद कोमा, ये मंथ हो गया, ऐड किया इसमें, ठीक है। अगर ऐड किया तो देखिए क्या हो गया, यहाँ पे क्या हो गया, थर्टी अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ठीक है। क्यों यहाँ पे कितना था, फिफ्टीन अक्टूबर था, उसमें से छः मंथ ऐड किया तो फिफ्टीन अक्टूबर ट्वेंटी वन आया। EDATE अगर यूज कर रहे हैं तो वहीं पे आप EOMONTH यूज कर रहे हैं तो उसमें क्या है थर्टी अप्रैल, मतलब कि अप्रैल मंथ जो है वो कितने दिनों का होता है, वो थर्टी दिनों का होता है, तीस दिनों का होता है अप्रैल मंथ, इसीलिए जो है यहाँ पे आपको तीस दिन करके आ गया। मतलब एंड ऑफ मंथ में जब भी आपका जो है डेट आएगा वो जो है मंथ का जो है लास्ट का डेट आएगा, मतलब वो मंथ कितने महीने का होता है, कितने दिनों का होता है, वो डेट आ गया, मतलब एंड ऑफ मंथ, एंड का आ गया। उसी तरह का माइनस भी करेंगे आप यहाँ पे, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ EOMONTH, ठीक है, अगर EOMONTH यहाँ पे स्टार्ट डेट लिख दिया, ठीक है, और कोमा लिख दिया मंथ, ठीक है, ये हो गया मंथ। तो अभी देखिए क्या हो गया, यहाँ फरवरी आया, तो फरवरी कितने दिनों का होता है ट्वेंटी में, ट्वेंटी नाइन डेज का फरवरी होता है, ठीक है। तो ट्वेंटी नाइन डेज का होता है, इसके लिए जो आपको यहाँ पे है फरवरी मंथ तो आया, यहाँ पे EDATE के यूज करने से डेट सेम रहता था, लेकिन यहाँ पे EOMONTH यूज करने से डेट आपका चेंज हो जा रहा है, चेंज होके जो है मंथ का एंड का दे रहा है। यहाँ पर प्लस भी कर सकते हो या माइनस भी कर सकते हो, लेकिन डेट जो है आपका जो चेंज होगा वो क्या होगा, एंड ऑफ मंथ का आएगा, ठीक है। वहीं पे अगर इसमें से थर्ड नंबर में ट्वेंटी में से माइनस टू को घटा दिया जाए कितना होगा, इक्वल टू लिखा, ठीक है, यहाँ पे लिख दूंगा, दूंगा EOMONTH, ठीक है, एंड ऑफ मंथ, और स्टार्ट डेट कर रहे हैं, यहाँ पे स्टार्ट डेट हो गया, कोमा हो गया, माइनस टू हो गया। अगर इक्वल टू करें तो देखिए दोनों में DIFFRENCE आपको समझ में आया होगा। यहाँ पे EDATE और EOMONTH function में दोनों में अगर फार्मूला में अगर आप यूज करते हो किस तरह से काम करता है EDATE, ठीक है, और किस तरह से काम करता है EDATE और किस तरह से EOMONTH, ठीक है, तो दोनों में क्या DIFFRENCE है आपका कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अभी क्या देख रहे हैं, ये जो है आपको डेट सेम रहेगा, ये डेट और ये डेट, ठीक है, सिर्फ मंथ जो है ये ऐड होगा माइनस होगा, लेकिन यहाँ पे जो है ये क्या है, ये आपका क्या हो जाता है एंड ऑफ मंथ, ठीक है, एंड ऑफ मंथ मतलब क्या हो गया, मंथ का जो है वो डेट कितने दिनों का होता है वो डेट जो है वो आपको यहाँ पे लेगा, ठीक है। तो ये जो इतना भी डेट का होता है वो इतना लास्ट वाला लेगा, ठीक है। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल देख रहे हैं, इसका एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। मान के चलिए यहाँ पे जो है मैं यहाँ पे कुछ कर रहा हूँ, ठीक है, क्या कर रहा हूँ, कुछ एग्जाम्पल मैं आपको बताने वाला हूँ। क्या एग्जाम्पल बता दूँ यहाँ पे, जैसे कि मैं मुझे चाहिए इस मंथ का अक्टूबर मंथ है, इसके नेक्स्ट जैसे 15 अक्टूबर है, ठीक है, 15 अक्टूबर 2021 का नेक्स्ट मंथ का फर्स्ट डेट चाहिए, ठीक है, नेक्स्ट मंथ का जो है फर्स्ट डेट चाहिए तो क्या होगा, ठीक है, अगर 15 अक्टूबर 2021 में यहाँ पे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ 15 10 15 2020, ठीक है, अगर इसका मैं सेम फॉर्मेट में डालूँ, ठीक है, यहाँ पे जाके अगर फॉर्मेट सेम करूँ फॉर्मेट, ठीक है, तो फॉर्मेट अगर सेम करूँ तो कितना आ गया 15 अक्टूबर 2020, ठीक है। अगर यहीं पे मैं यहाँ पे फार्मूला लगाया यहाँ पे अगर मैं इस मंथ का एंड डेट कितना आ गया, ठीक है, मैं यहाँ पे एंड डेट कितना आ गया उसके लिए मैं क्या लिखूँगा, इक्वल टू EOMONTH, ठीक है, EOMONTH लगाया, स्टार्ट डेट मैं यहाँ लिख रहा हूँ और कोमा लिख रहा हूँ, जीरो लगा रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए कितना आ रहा है, ये किस फॉर्मेट में आया, यहाँ पे नंबर आ गया। क्यों नंबर क्यों आ गया, क्योंकि इसका जो फॉर्मेट है जनरल फॉर्मेट में है। मैं इसको क्या करूँगा, इसको जो है डेट फॉर्मेट में चेंज कर दे रहा हूँ, ठीक है। डेट फॉर्मेट में चेंज हो गया तो ये देखिए थर्टी फर्स्ट आ गया है। मैं सेम फॉर्मेट में इसको भी, इसको दोनों को इक्वल फॉर्मेट कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे क्या है, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर आ गया। क्यों आ गया थर्टी फर्स्ट, मुझे क्या चाहिए था, यहाँ पे मैं डिलीट कर दे रहा हूँ। मुझे चाहिए अक्टूबर जो है मंथ है, ये अक्टूबर मंथ का लास्ट डेट चाहिए, ठीक है। अक्टूबर मंथ में कितने दिनों होता है, कितना लास्ट डेट है, अक्टूबर मंथ का लास्ट डेट कितना है, उसको जानने के लिए हम लोग क्या लगाएंगे, EOMONTH लगाएंगे फार्मूला, ठीक है। EOMONTH फार्मूला लगाएंगे और स्टार्ट डेट मान लीजिए ये है और उसमें जीरो डे ऐड कर दूंगा, जीरो मंथ ऐड कर दूंगा तो ऑटोमेटिक जो है इसका लास्ट मंथ आ जाएगा, ठीक है। तो यहीं पे अगर मैं अक्टूबर को हटाइए, मैं फरवरी कर रहा हूँ, ठीक है, तो फरवरी मंथ का, ठीक है, ये और यहाँ पे नाइनटीन नाइनटीन कर रहा हूँ, ठीक है। अभी फिफ्टीन फरवरी टू थाउजेंड नाइनटीन मतलब ये डे मंथ का जो है हमको लास्ट डेट चाहिए, ये मंथ में कितने दिनों का डेट होता है उसका लास्ट डेट चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए अगर हम लोग यहाँ पे क्या फॉर्मूला लगाएंगे, इक्वल टू EOMONTH, ठीक है, EOMONTH और ये मंथ सेलेक्ट किया और इसमें जीरो डे ऐड कर दिया, इंटर प्रेस किया तो देखिए कितना आ रहा है, ट्वेंटी एट फरवरी ट्वेंटी नाइन, ठीक है। तो मतलब क्या हो गया, ये फरवरी जो है लास्ट डेट कितने दिन का है, अट्ठाईस दिनों का होता है, ठीक है। तो समझ में आया होगा। अगर यही मंथ चाहिए मुझे, ठीक है, ये जो है किसी में आपको दिया हुआ रहेगा कि इसका जो है नेक्स्ट मंथ का फर्स्ट डेट चाहिए, वो कैसे निकालेंगे, कैसे फार्मूला इसमें लगाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट मंथ का फर्स्ट डेट चाहिए, फिफ्टीन फरवरी टू नाइनटीन का जो है नेक्स्ट मंथ आएगा उसका फर्स्ट डेट चाहिए, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, सीधा लगाऊंगा इक्वल टू EOMONTH, ठीक है, EOMONTH करके स्टार्ट डेट लगा दीजिए, इक्वल टू जीरो कर दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट मंथ का चाहिए तो वन मंथ ऐड करना पड़ेगा, एंड एंड कीजिए तो ये थर्टी फर्स्ट मार्च आ जाता है, ठीक है। इसमें जीरो डे ऐड कर दीजिए, जीरो डे ऐड करने के बाद क्या होगा, ये मंथ का लास्ट आ गया और इसमें जो है आप प्लस वन कर दो तो नेक्स्ट मंथ का जो है फर्स्ट डेट से स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो आप अपने अनुसार कैसे भी कर सकते हैं, क्या है कैसे भी कर सकते हैं, जैसा आप चाहें, ठीक है। आप क्या क्या यूज कर सकते हो, ठीक है, वो आप जितना भी सोच सकते हो उसके अनुसार आप कर सकते हो। तो मेरा कंसेप्ट मेन था कि EDATE और EOMONTH में DIFFERENCE आपको बतलाना, ठीक है।
तो DIFFERENCE आपको क्या मिला, EDATE में जो है डेट जो है दोनों में सेम रहता है, डेट चेंज नहीं होता है, ठीक है। जो डेट यहाँ पे रहेगा सेम डेट रहेगा, ओनली मंथ जो है चेंज होगा, ठीक है, ओनली मंथ चेंज होगा। आप जितना भी मंथ ऐड कर रहे हो वो मंथ चेंज होगा। लेकिन वहीं पे EOMONTH में क्या होगा, आपका जो डेट जो है नहीं रहेगा, ये जो है आपका एंड ऑफ मंथ का डेट निकलेगा, एंड ऑफ मंथ का डेट निकलेगा। ये जो है आपका डेट, इससे कोई लेना देना नहीं है, ओनली मंथ जो है सेम रहेगा, लेकिन जो भी डेट रहेगा वो आपका उस महीने का जो है लास्ट डेट जो है उसी को रिकॉग्नाइज करेगा ये, और दूसरा कुछ भी नहीं करेगा, ठीक है। तो दोनों में मेन DIFFERENCE हो गया, डेट जो है ये सेम डेट और यहाँ पे जो है ये लास्ट डेट, मंथ का जो है लास्ट डेट जो है आपको यहाँ पे दे रहा है, ठीक है। तो क्या है नहीं है आप समझ में आया होगा, और इसका एग्जाम्पल आप जैसा भी चाहे वैसे आप निकाल सकते हो अपने यूज के अनुसार, क्या है नहीं है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आया होगा और कुछ new concept, new idea, new thing के साथ हम लोग जो है कुछ नए वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, कुछ डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।